हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे कुर्ती का खूबसूरत नेक डिज़ाइन। इसे आप ब्लाउज़ या कुर्ती दोनों में बना सकती है। तो चलिए इसे बनाना कैसे ये देखते हैं। So let get started. So guys, मैंने कुर्ती की कटिंग की हुई है। इसकी नेक के विड्थ और लेंथ मैं आपको दिखाती हूँ। और अगर आपको कुर्ती की प्रॉपर कटिंग देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन है, वहाँ आप चेकआउट कर सकते हैं। ये जो इसकी नेक की विड्थ है मैंने ली है थ्री एंड हाफ इंचेस, यानी कि साढ़े तीन इंच चौड़ाई, आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। नेक की लेंथ मैंने ली है सिक्स इंचेस। ओके, तो ये इसकी लेंथ विड्थ है। अब हमें क्या करना है, एक डबल फोल्ड कपड़ा लेकर दो ढाई इंच एक्स्ट्रा लेकर इस तरीके से प्रेस कर देना है इसे। ये डबल फोल्ड है और बाहर की तरफ देखिए दो ढाई इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है और मैं गले की मार्किंग कर लूँगी। हम गले के लिए पट्टी निकाल रहे हैं, बुकरम पर भी निकालेंगे और इस पर भी निकालेंगे। देखिए इस तरीके से मार्किंग है। अब इसे एक दो इंच एक्स्ट्रा लेकर मार्क कर देंगे। ओके, इसीलिए हमने कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था। तो आप देख सकते हैं मैंने बुकरम और इस लाइनिंग के फैब्रिक पर दोनों पर कटिंग कर ली है ताकि हम हमारा नेक तैयार कर सकें। अब मैंने नेक पीस ले लिया है, ये हमारी राइट साइड है और ये रॉन्ग साइड है। ठीक है, राइट साइड को बाहर की तरफ रखते हुए आपको आपकी जो हमने कैनवास और इसके पीस तैयार किए थे वो रखना है। सबसे पहले लाइनिंग वाला पीस रखना है और उसके बाद हम बुकरम वाला पीस रखेंगे, ताकि क्या होगा जब हम टर्न करेंगे तो बुकरम अंदर चली जाएगी तो हम हमें चुभेगी नहीं, इरिटेट नहीं होंगे। अब हमें मशीन लगा लेनी है राउंड में, बिल्कुल आधा आधा इंच की गैपिंग पर, और हम इसे भी फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। देखिए डबल फोल्ड में कर देंगे आप और बुकरम पर सिलाई लगा देंगे, दो सिलाई हो जाएगी और आप चाहे तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो एक सिलाई हमें इसमें लगा देना है। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है और इसे पलट भी दिया है, दोनों काम कर दिए हैं। अब हमें इसमें छोटे छोटे से नोचेस लगाना है सीज़र की हेल्प से, ताकि ये अच्छे से टर्न हो जाए और फिनिशिंग अच्छी आती है नोचेस लगाने से। अब उसके बाद आपको इसे टर्न करना है, तो आपको ध्यान रखना है कि जो सिलाई है ये आपको गले के बाहर की तरफ करनी है। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ वीडियो में दिखाया गया है, सेम उसी प्रोसेस में कर कर अब एक बाहर की तरफ कॉर्नर कॉर्नर पर आपको मशीन लगानी है गले को सेट करते हुए, और एक मशीन जहां आपका ये आपने टर्न किया है वो जो एंडिंग है वहां पर भी मशीन लगानी है। तो दो सिलाई मशीन आपको गले में लगानी है इस तरीके से। देखिए कॉर्नर पे मैं मशीन लगा रही हूँ, सेम इसी प्रोसेस में आपको लगाना है। और एक मशीन आपको इससे थोड़ी सी दूरी पर लगानी है बाहर की तरफ। अब हमें दो पट्टियाँ कट कर लेनी है, जो कि एक शो बटन लगाने के लिए रहेगी और एक हमारी कॉलर रहेगी। ये शो बटन वाली पट्टी है, इसकी जो लेंथ मैंने ली है फिफ्टीन एंड हाफ इंचेस, आपको भी इतनी ही लेनी है। ये रेडी होकर फोर्टीन एंड हाफ की रह जाएगी। और इसकी जो विड्थ ली है वो है फोर इंचेस, तो इतनी ही काफ़ी होगी। और ये मैंने ली हुई है कॉलर के लिए, तो कॉलर जो है मेरे मेज़रमेंट में फोर्टीन एंड हाफ मैंने लिया हुआ है, क्योंकि मुझे ट्वेल्व एंड हाफ की रेडी चाहिए। तो आपको टू इंच प्लस करना है आपके जो भी मेज़रमेंट है उसके अकॉर्डिंग। और इसकी जो विड्थ ली है वो मैंने फोर इंचेस ली है, क्योंकि हमें वन एंड हाफ यानी कि डेढ़ इंच की कॉलर रेडी चाहिए, तो हमारा हाफ हाफ इंच दोनों तरफ चाहिएगा। अब मैंने देखिए बुकरम भी दोनों के लिए कट कर लिए, इन दोनों ही पीस के लिए। ये शाइनिंग वाला साइड है बुकरम का, आपको इस तरीके से शाइनिंग वाला साइड अंदर की तरफ दोनों में रख देना है।
और हम इस पर आयरन प्रेस करेंगे तो उससे क्या होगा कि ये जो हमारा फैब्रिक, हमारा बुकरम है, ये चिपक जाएगा आसानी से। तो इस तरीके से मैंने प्रेस कर दी है इस पर और आप देख सकते हैं चिपक गया है। अब हम जो तैयार कर रहे हैं वो हमारी शो बटन की पट्टी है। तो आपको इस तरीके से डबल फोल्ड कर कर एक सिलाई मार देना है। राइट साइड अंदर रखना है, ध्यान रहे, और कैनवास वाली साइड बाहर रखना है और मैं एक सिलाई लगा दूंगी। देखिए इस तरीके से सिलाई लगा दी है और एक तरफ आपको मुंह भी पैक कर देना है और एक तरफ खुला रखना है और इस तरीके से एक नॉचेस लगा देना है कॉर्नर की तरफ। लेकिन ध्यान रखना है आपको इसे दोनों तरफ से पैक नहीं करना है, एक तरफ से ही पैक करना है और एक तरफ से खुला छोड़ देना है ताकि पलटने में आसानी हो। अब पलटना है, हम इसे टर्न करेंगे तो इसके लिए हम थोड़ा-थोड़ा इसे अंदर की तरफ फोल्ड करते जाएंगे, जिसे वीडियो में बताया गया है सेम उसी प्रोसेस में करें आप। उसके बाद हम पेन की हेल्प लेंगे और इसे अंदर की तरफ कर देंगे ताकि पट्टी हमें सीधी मिल जाए। इस तरीके से आसानी से हो जाएगा। और देखिए इस तरीके से, और आपको जो फोल्ड करना है वो बंद वाले भाग में करना है जिधर सिलाई लगाई है। अब इसे आप आयरन या मशीन फेर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ का एक सेंटर पॉइंट निकालना है, तो उसके लिए मैं इस तरीके से इसे कुर्ती को डबल फोल्ड कर रही हूँ और एक मार्किंग कर दूँगी सेंटर में। Then centre में मार्किंग करने के बाद में आपको नेक की तरफ से टू एंड हाफ पर एक मार्किंग कर देना है। टू एंड हाफ इंचेस पर मैंने एक मार्क लगा दिया है। अब आपको पट्टी लेना है जो आपने शो बटन के लिए रेडी की है, तो ये पट्टी रही। अब इस पट्टी को मैं मेरे टू एंड हाफ वाले मेज़र पर रखूँगी और एक अंदाज़ लगा लूँगी कि मुझे ये पट्टी कहाँ तक लगानी है। ठीक है, टू एंड हाफ पर आपको इस तरीके से रख देना है ताकि आपको नीचे की मार्किंग का पता चल जाए कि आपको ये पट्टी कहाँ अटैच करनी है। अब हमने जो सेंटर पॉइंट लगाया था वो आपको याद होगा, तो हमें इसी को रखना है इस पट्टी पर, सेंटर पॉइंट पर। इसके लिए हम इस पट्टी का भी सेंटर निकाल लेंगे ताकि बिल्कुल एग्जैक्ट लगे ये। पट्टी का भी सेंटर मैंने निकाल दिया है। अब इस पट्टी को इस तरीके से हमें अटैच कर देना है। तो चलिए मैं दोनों तरफ सिलाई लगाकर इस पट्टी को अटैच कर देती हूँ। अब हम कॉलर बनाएंगे। तो कॉलर के लिए कुछ इस तरीके से हमने एक पीस लिया था, हमने आयरन कर कर रखा हुआ था। अब आपको क्या करना है, इसे इस तरीके से फोल्ड कर देना है, कैनवास वाली साइड बाहर रखना है और इस कॉर्नर पर और इस कॉर्नर पर दोनों तरफ सिलाई लगा देना है। ठीक है, आपको इधर खुली साइड में कुछ नहीं करना है, सिर्फ आउट साइड में सिलाई लगाना है। तो देखिए मैंने इसमें दोनों आउट साइड में सिलाई लगा दी है, मैं आपको बताती हूँ। अगर आपका कपड़ा बहुत ज़्यादा है तो आपको दोनों तरफ कट लगाना है, वरना नहीं लगाना है और डायरेक्ट ही इसे उलट देना है, जिस तरीके से मैं पलट रही हूँ। इस तरफ तो मेरा फैब्रिक ज़्यादा नहीं था, लेकिन इस तरफ कुछ एक्स्ट्रा कैनवास दिख रहा है, तो मैं पहले इसे कटिंग कर दूँगी और एक कट भी लगा दूँगी, क्योंकि थोड़ा सा फैब्रिक इधर ज़्यादा है। तो ऐसे में आप भी कट लगा सकते हैं, ऐसा छोटा सा कट लगाना है कॉर्नर पर और एक्स्ट्रा कटिंग कर देना है। और अब मैं इसे टर्न कर दूँगी।
तो इस तरीके से मैंने इसे पलट दिया है। अब पलटने के बाद आपको इस तरह की कॉलर मिल जाएगी। अब आपको क्या करना है, इसे उस पट्टी पर और कॉलर को अटैच करना है। तो हम इसे आयरन भी कर सकते हैं, वैसे ऐसे ही ठीक रहेगी। अब आपको इस पर इसे अटैच करना है तो आपको इसका सेंटर पॉइंट निकालना है। इस तरीके से हम एक सेंटर पॉइंट निकाल कर मार्क कर देंगे। देन हम कॉलर का भी सेंटर पॉइंट निकालेंगे। इस तरीके से मैंने कॉलर को डबल फोल्ड कर दिया है और कॉलर का भी मैं सेंटर पॉइंट निकाल दूंगी ताकि एग्जैक्ट लगे ये बिल्कुल। तो इस तरीके से कॉलर का भी सेंटर पॉइंट निकाल कर उसे दोनों तरफ निशान लगा देंगे। तो इस तरह से मैंने निशान लगा दिए हैं। अब निशान लगाने के बाद दोनों निशानों को मिलाते हुए स्टिच करना है आपको। देखिए स्टिच करने के मैं दो तरीके बताती हूँ आपको कॉलर के। एक तरीका ये कि इस तरीके से आप पलटा कर सिंगल सिंगल अटैच कीजिए, और एक तरीका होता है कि आप दोनों को एक साथ अटैच करें। मैं आपको सिलाई मशीन पर भी करके दिखाऊंगी। देखिए इस तरीके से आपको क्या करना है, थोड़ा थोड़ा सा इसे घुमाते हुए पूरा अटैच कर देना है। एक तो ये तरीका होता है, ये थोड़ा सा डबल मेहनत होती है इसमें, लेकिन काफ़ी लोगों को वो वाला समझ नहीं आता है, तो उनके लिए है कि इस तरीके से फोल्ड कर कर एक बार इस पट्टी को अटैच कीजिए, देन उसके बाद वो ऊपर वाले फैब्रिक को वापस से फोल्ड कीजिए। ठीक है, इस तरीके से आपको पूरे में मशीन लगानी होती है पूरी कॉलर में फोल्ड करते हुए आधा आधा इंच पर, और इसे हम ऊपर की तरह ऐसे करके, और एक तरीका होता है जिसमें दोनों ही चीज़ें एक साथ होती है, इधर से भी फोल्ड कर लेते हैं, इधर से भी फोल्ड कर लेते हैं और ऐसे कर कर साथ ही मशीन लगाते जाते हैं। ठीक है, तो दोनों तरीके में से आप कोई सा भी तरीका कर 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 सकते हैं। चलिए मैं आपको मशीन पर करके दिखाती हूँ कि आपको इसे अटैच कैसे करना है। सो गाइस, मैं साथ में ही अटैच कर रही हूँ दोनों को, इस तरीके से दोनों को फोल्ड करते हुए अटैच कर रही हूँ, क्योंकि इससे क्या होता है कि सिलाई मशीन भी हमारी एक ही नज़र आती है, और जब हम डबल करके इसे लगाते हैं तो दो मशीन हमारी दिखती है, दो सिलाई दिखती है हमारी कॉलर पर, इसीलिए मैं एक साथ ही कर रही हूँ इसे। और इस तरीके से बिल्कुल आराम आराम से आप फोल्ड करते जाइए। देखिए यहाँ इस कोने से आप फोल्ड करेंगे ना तो आपकी दोनों ही आइट साइड अपने आप से मुड़ जाएगी और बहुत अच्छे से फोल्ड भी हो जाएगी। तो इस तरीके से कर दे जाएंगे।
तरीके से मैं इस कॉलर के अंदर कटिंग कर दूँगी आप देख सकते हैं।
सो गाइस देखिए मेरी कॉलर अटैच हो गई है। अब मैंने इसमें शो बटन के लिए मार्किंग कर दी है। मैं इसमें शो बटन लगाऊंगी और कॉलर पूरी बन गई है हमारी। तो इसमें मैंने छः शो बटन लगाए हैं। चलिए मैं आपको लगाकर फाइनल लुक दिखाती हूँ। सो गाइस आप देख सकते हैं मेरी पूरी कॉलर अटैच हो गई है। ये मैंने इसमें शो बटन भी लगा दिए हैं। मैंने छः शो बटन लगाए हैं और कॉलर के अंदर मैंने लगाए हैं हुक और आई। आप चाहे तो वेलक्रो लगा सकते हैं या आप डोरी भी लगा सकते हैं। सो गाइस आई होप आपको ये नेक डिज़ाइन पसंद आया हो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.